Top four best gaming smartphones under twenty thousand rupees. तो अगर आप भी अभी के टाइम पे ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ में एक बेस्ट गेमिंग या फिर परफॉर्मेंस सेंट्रिक स्मार्टफोन ढूंढ रहे हैं और आप कंफ्यूज हो कि अभी के टाइम पे आपको कौन से स्मार्टफोन के साथ जाना चाहिए, सो प्रॉपर पूरी इन्फॉर्मेशन के लिए बने रहेगा वीडियो में लास्ट तक, बिकॉज आज की इस वीडियो में हमने चार बेस्ट स्मार्टफोन्स को सेलेक्ट करा है जो आपको अल्टीमेट परफॉर्मेंस निकाल कर देंगे और इन स्मार्टफोन्स को आप ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ की बजट प्राइस रेंज में कंसीडर कर सकते हैं। सो बिना किसी तरीके चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अगर हम बात करें हमारी लिस्ट के सबसे पहले स्मार्टफोन के बारे में, तो हमने रखा है iQOO की तरफ से recently launched iQOO G nine five G smartphone, जो कि आपको ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ के अंडर इजीली देखने को मिल जाएगा। और iQOO के जितने भी स्मार्टफोन्स होते हैं वो परफॉर्मेंस सेंट्रिक स्पेसिफिकेशंस के लिए मेनली जाने भी जाते हैं। सो आप इस स्मार्टफोन को कंसिडर कर सकते हैं। अगर डिटेल से बात करें इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको मीडियाटेक डायमेंसिटी 7200 का एक 2.8 गीगाहर्ट्ज पे क्लॉक्ड ऑक्टा कोर 5G processor देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आपको एट जीबी रैम सपोर्ट के साथ one hundred twenty eight GB की इनबिल्ट मेमोरी देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा वहीं पर आपको बैटरी के तौर पर भी फाइव थाउजेंड एम एच की काफी बढ़िया बड़ी बैटरी के साथ 44 वाट तक का फ्लैश चार्जिंग सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा अगर हम बात करें वहीं पे इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो डिस्प्ले के तौर पर आपको यहाँ पर 6.67 इंचेस की एक काफी बढ़िया एमोलेड स्क्रीन देखने को मिल जाती है, जो कि ten eighty into twenty four hundred pixels की है। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो three hundred ninety four P P I pixel density पे वर्क करती है। यहाँ पर आपको D T star two plus glass की प्रोटेक्शन देखने को मिल जाती है एंड फॉर स्मूथ एक्सपीरियंस, जो कि आपकी गेमिंग एक्सपीरियंस को इनहेंस कर देती है, वो आपको यहाँ पर वन ट्वेंटी एच का रिफ्रेश रेट सपोर्ट देखने को मिल जाता है। इसके अलावा एट द एंड वहीं पे अगर बात करें इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको 50 प्लस टू मेगा पिक्सल का डुअल लेयर कैमरा सपोर्ट देखने को मिल जाता है विद ओ I S support. और आप यहाँ से मैक्सिमम टेन एटी पी में अपनी वीडियोस को ईजिली सिक्सटी एफ पी एस पर रिकॉर्ड कर सकते हैं। एंड वहीं आपको सामने की तरफ भी 16 मेगापिक्सल का एक काफ़ी बढ़िया सेंसर देखने को मिल जाता है। सो ओवरऑल आपको यहाँ पर परफॉर्मेंस के तौर पर भी स्पेसिफिकेशंस काफ़ी कमाल के देखने को मिल जाते हैं। एंड इसके अलावा आपको फोटोग्राफी फीचर्स भी बजट रेंज के अकॉर्डिंग काफ़ी बढ़िया ही देखने को मिल जाती है। इसके अलावा अब बढ़ते हैं हमारी लिस्ट के सेकंड नंबर वाले स्मार्टफोन की तरफ, और सेकंड नंबर पे हमने रखा है पोको की तरफ से आने वाला Poco X six five G smartphone. और पोको जो स्मार्टफोन कंपनी है वो भी कम बजट में बढ़िया गेमिंग स्पेसिफिकेशंस देने के लिए मेनली जानी जाती है, तो आप इस स्मार्टफोन के साथ भी जा सकते हैं। अगर डिटेल से बात करें हम Poco X six five G smartphone के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो सबसे पहले यहाँ आपको परफॉर्मेंस के लिए Qualcomm Snapdragon seven S gen two का टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज पे क्लॉक्ड ऑक्टा कोर 5G processor देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पर आपको एट जीबी रैम सपोर्ट के साथ two hundred fifty six GB तक की इनबिल्ट मेमोरी भी देखने को मिल जाती है। इसके अलावा वहीं पर आपको बैटरी के तौर पर फिफ्टी वन हंड्रेड एम एच की काफी बढ़िया बड़ी बैटरी के साथ 67 वाट तक का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। एंड इसके अलावा वहीं पर अगर बात करें डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले के तौर पर 6.67 इंचेस की एक काफ़ी बढ़िया एमोलेड स्क्रीन देखने को मिल जाती है, जो कि twelve twenty into twenty seven hundred twelve pixels की है। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो four hundred forty six P P I pixel density पे वर्क करती है। यहाँ पर आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस की प्रोटेक्शन मिल जाती है and for smooth experience one twenty H का रिफ्रेश रेट सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। इसके बाद अगर वहीं पे बात करें एट द एंड इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको sixty four plus eight plus two mega pixel का ट्रिपल लेयर कैमरा सपोर्ट देखने को मिल जाता है विद ओ I S सपोर्ट और आप यहाँ से मैक्सिमम फोर की क्वालिटी में थर्टी एफपीएस पर ईजिली अल्ट्रा एचडी में रिकॉर्ड कर सकते हैं। एंड सामने की तरफ भी आपको 16 मेगापिक्सल का एक काफी बढ़िया सेंसर देखने को मिल जाता है। सो ओवरऑल इस स्मार्टफोन की भी स्पेसिफिकेशंस बजट रेंज के अकॉर्डिंग काफी कमाल के देखने को मिल जाते हैं। सो गेमिंग के तौर पर आप इस स्मार्टफोन को भी कंसीडर कर सकते हैं। इसके बाद चलिए अब बात कर लेते हैं हमारी लिस्ट के थर्ड नंबर वाले स्मार्टफोन के बारे में, जो कि हमने रखा है इन्फिनिक्स की तरफ से आने वाला Infinix zero thirty five G smartphone. और यह स्मार्टफोन भी आपको ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ के अराउंड देखने को मिल जाएगा। और इन्फिनिक्स भी इंडियन मार्केट में काफ़ी अच्छा इस टाइम पे काम कर रही है और इसके स्मार्टफोन्स जो होते हैं मेनली परफॉर्मेंस सेंट्रिक स्पेसिफिकेशंस और कुछ स्मार्टफोन्स कैमरा सेंट्रिक स्पेसिफिकेशंस को टारगेट करके आते हैं। सो जिनको भी परफॉर्मेंस सेंट्रिक स्मार्टफोन चाहिए इन्फिनिक्स की तरफ से कोई आने वाला, तो वो zero thirty five G smartphone को कंसीडर कर सकते हैं। अगर डिटेल से बात करें हम इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर भी आपको परफॉर्मेंस के लिए मीडियाटेक डायमेंसिटी 8020 का एक 2.6 गीगाहर्ट्ज पे clocked powerful octa core 5G processor मिल जाता है, जहाँ पर आपको एट जीबी तक की रैम सपोर्ट एंड 256 जीबी की इनबिल्ट मेमोरी भी मिल जाती है। इसके अलावा आपको 5000 एम एच की बड़ी बैटरी के साथ 68 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। एंड ये जो स्मार्टफोन है वो out of the box Android 13 पर वर्क करता है। यहाँ पर आपको डिस्प्ले के तौर पर 6.78 इंचेस की सेम एमोलेड स्क्रीन देखने को मिल जाती है, जो कि आपको iQOO G7 Pro में आपको देखने को मिलती है। और ये भी ten eighty into twenty four hundred pixels की ही है, जो कि three hundred eighty eight P P I pixel density पे वर्क करती है। यहाँ पर आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन के साथ 144 हर्ट्ज तक का रिफ्रेश रेट सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। इसके बाद अगर वहीं पे बात करें एट the end इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको 108 मेगापिक्सल प्राइमरी सेंसर के साथ 13 मेगापिक्सल का एक सेकेंडरी कैमरा और प्लस 2 मेगापिक्सल का एक थर्ड आपको यहाँ पे कैमरा देखने को मिल जाता है विद ओ I S support. और आप यहाँ से मैक्सिमम फोर की क्वालिटी में अपनी वीडियोस को थर्टी एफ पी एस पर अल्ट्रा एच डी में इजीली रिकॉर्ड कर पाएंगे। और वहीं आपको सामने की तरफ भी 50 मेगापिक्सल का एक सेंसर देखने को मिल जाता है। तो इसके बाद चलिए अब बात कर लेते हैं हमारी लिस्ट के फोर्थ एंड लास्ट स्मार्टफोन के बारे में, जो कि हमने रखा है लावा की तरफ से आने वाला Lava Blaze Curve five G smartphone. और ये स्मार्टफोन आपको ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज के अंडर इजीली देखने को मिल जाएगा। तो आप इस स्मार्टफोन की तरफ भी जा सकते हैं अगर आपको एक non Chinese but five G smartphone चाहिए तो। अगर डिटेल से बात करें हम इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के लिए मीडियाटेक डायमेंसिटी 7050 का एक 2.6 गीगाहर्ट्ज पे क्लॉक्ड ऑक्टा कोर 5G processor देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पर आपको एट जीबी रैम सपोर्ट के साथ वन हंड्रेड ट्वेंटी एट जीबी तक की इनबिल्ट मेमोरी भी देखने को मिल जाती है। इसके अलावा वहीं पर आपको बैटरी के तौर पर फाइव थाउजेंड एम एच की काफी बढ़िया बड़ी बैटरी के साथ 33 वाट तक का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। एंड वहीं अगर बात करें डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले के तौर पर 6.67 इंचेस की एक एमोलेड स्क्रीन देखने को मिल जाती है, जो कि ten eighty into twenty four hundred pixels की है। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो three hundred ninety four P P I pixel density पे वर्क करती है। यहाँ पर आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन के साथ वन ट्वेंटी एच का रिफ्रेश रेट सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। इसके अलावा एट the end अगर बात करें वहीं पे इस स्मार्टफोन की फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको sixty four plus eight plus two mega pixel का ट्रिपल लेयर कैमरा सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और आप यहाँ से मैक्सिमम फुल एच डी में अपनी वीडियोस को ईजिली रिकॉर्ड कर सकते हैं। एंड इसके अलावा आपको सामने की तरफ भी थर्टी टू मेगा का एक काफ़ी बढ़िया सेंसर देखने को मिल जाता है। सो इस स्मार्टफोन भी आपको अल्टीमेट गेमिंग एक्सपीरियंस मिलेगा। जब भी आप इस स्मार्टफोन से गेमिंग करोगे तो आप इस स्मार्टफोन के साथ भी जा सकते हैं। सो ये रहे top four best gaming smartphones जो कि आपको ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ के अराउंड देखने को मिल जाते हैं। सो आप अपने चॉइस या फिर अपने नीड यूजर्स के बेसिस पर किसी भी स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हैं। So at the end of this video I hope कि आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा और ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रही होगी। सो अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला हो तो इस वीडियो को सिंपली कर दीजिएगा लाइक और चैनल कर दीजिए सब्सक्राइब। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले नए इंटरेस्टिंग वीडियो में। तो तब तक के लिए राधे राधे।